नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel career point YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं विज्ञान के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन जो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक लगाइएगा क्योंकि आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हम लेकर आए हैं वो आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं और पीडीएफ भी आपको नीचे लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिएगा, पीडीएफ भी अवेलेबल रहेगा। और अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को बगैर स्किप के पूरा लास्ट तक लगाइएगा। अगर वीडियो को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लगाएं। तो चलिएगा दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं आज की इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन।
कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? फटाफट कमेंट करिएगा, कौन कहलाता है? जिंकगो। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, जीवित जीवाश्म कहलाता है जिंकगो। अगला क्वेश्चन देखिए, दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफ्रेडिन किससे प्राप्त की जाती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफ्रेडिन किससे प्राप्त की जाती है? सही आंसर क्या होगा? इफ्रेडा। ऑप्शन डी आपका सही आंसर हो जाएगा। किससे प्राप्त की जाती है? याद रखिए इफ्रेडा से औषधि इफ्रेडिन प्राप्त की जाती है, जिसका प्रयोग किसके लिए होता है? दमा एवं खांसी के रोग में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिए, क्योंकि आपके एक एक लाइक से हमारा मोटिवेशन होता है, हमारा मोर लाइक होता है, ताकि हम आपको और अच्छे से वीडियो प्रोवाइड कर सकें। देखिए अगला क्वेश्चन, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? तो देखिए सही आंसर होगा साइकस। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। साइकस एक ऐसा पौधा है जिसके अंदर फ्रेंड्स देखिए बीज होता है लेकिन क्या नहीं होता है, फल नहीं होता इसके अंदर। ठीक है, तो ऑप्शन बी साइकस आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, सुगंधित पुष्पों में परागकण किसके द्वारा होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, सुगंधित पुष्पों में परागकण किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? कीट के द्वारा होता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसके लिए प्रयोग किया जाता है? सही आंसर होगा गन्ने के लिए। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। तना काट आमतौर पर गन्ने के प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, चावल का दाना क्या है? चावल का दाना क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। देखिए क्या होता है, एक बीजीय फल होता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। चावल क्या होता है? एक बीजीय फल होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा खाया जाता है? चलिए देखिए, गुद्देदार पुष्पासन खाया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नाशपाती का जो हिस्सा खाया जाता है वो होता है गुद्देदार पुष्पासन। अगला क्वेश्चन देखिए, आलू किस कुल से संबंधित इकाई है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किस कुल से संबंधित इकाई है? सही आंसर होगा सोलेनेसी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, कपास किस कुल से संबंधित इकाई है? कपास किस कुल से संबंधित इकाई है? देखिए किससे है? मालवेसी से। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा मालवेसी। अगला क्वेश्चन देखिए, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, आम का वानस्पतिक नाम क्या है? सही आंसर होगा मेंजीफेरा इंडिका। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। आम का वानस्पतिक नाम क्या होता है? मेंजीफेरा इंडिका होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, दलहन पौधे संबंधित हैं, किससे संबंधित हैं? लेग्यूमिनोसी। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चाय के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है? चाय के पौधे का वानस्पतिक नाम क्या है? चलिए देखिए, थिया साइनेंसिस। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, थिया साइनेंसिस राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक मानव निर्मित धान्य है? मानव निर्मित धान्य कौन सा है आप लोग बताएंगे, कौन सा है? ट्रिटिकेल है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा, ट्रिटिकेल। नेक्स्ट देखिए, दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती हैं? फटाफट कमेंट करेंगे। और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, और जो भी बच्चा नया है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी ऑन करिएगा। दोस्तों दालें किसका एक अच्छा स्रोत होती है? चलिए देखिए, सही आंसर हो जाएगा प्रोटीन का। किसका स्रोत होती है? प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत होती है दालें। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? केशिका के द्वारा। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। याद रखिए, पौधों में जल का परिवहन केशिका के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? सोलह, सिक्सटीन आपका सही आंसर होगा, ऑप्शन डी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, पत्तों की हरिमहीनता किसकी कमी से होता है? पत्तियों की हरिमहीनता किसकी कमी से होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसकी? मैग्नीशियम की कमी से होता है, एमजी मैग्नीशियम। याद रखिए ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, हरिमहीनता पत्तियों में मैग्नीशियम की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या है? तो देखिए कौन सी है? अनुवांशिकी। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा, वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा है अनुवांशिकी, याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, जीन्स बने होते हैं, जीन्स किसके बने होते हैं? फटाफट कमेंट करेंगे, किसके? डीएनए के बने होते हैं, याद रखिए। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, डीएनए से बने होते हैं जीन्स, और डीएनए की फुल फॉर्म होती है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, इसकी फुल फॉर्म होती है, याद रखिए। क्या होती है? Deoxyribo nucleic acid. अगला क्वेश्चन देखिए, सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सेल नाम किस जैव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? सही आंसर होगा रॉबर्ट हुक। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने दिया था, याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा अंग प्राय जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सही आंसर होगा लवक। ऑप्शन सी सही आंसर होगा लवक, यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? फटाफट कमेंट करिएगा, कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? कौन सा? माइटोकॉन्ड्रिया रखता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, याद रखिए माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग कोशिकांग डीएनए रखता है और डीएनए की फुल फॉर्म होती है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? कहाँ पर है? हैदराबाद में। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ है? हैदराबाद में स्थित है, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। कोशिका की आत्महत्या की थैली किसको कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, रिपीट हुआ है। इसका सही आंसर हो जाएगा देखिए लाइसोसोम। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? आप लोग बताएंगे जल्दी से। न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? किसने की थी? ब्राउन ने की थी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, याद रखिए न्यूक्लियस की खोज, ठीक है, न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? ब्राउन ने। अगला क्वेश्चन देखिए, कैप्सूल का आवरण बना होता है। कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। किसका बना होता है? स्टार्च का बना होता है, याद रखिए। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, कैप्सूल का आवरण बना होता है स्टार्च से। अगला क्वेश्चन देखिए, शहद का प्रमुख घटक क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। शहद का प्रमुख घटक क्या होता है? क्या होता है? फ्रुक्टोज। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, याद रखिए शहद का प्रमुख घटक होता है फ्रुक्टोज। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त करता है। सबसे अधिक ऊर्जा हमें किससे प्राप्त होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। किससे प्राप्त होती है? कार्बोहाइड्रेट से। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, याद रखिए सबसे अधिक ऊर्जा जो प्राप्त होती है वो हमें प्राप्त होती है कार्बोहाइड्रेट से। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिएगा निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त करता है। निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त करता है कौन करता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, फटाफट कमेंट करिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे जाने से पहले। देखिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? सही आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, इन सभी से हमें ऊर्जा तो प्राप्त होती है, लेकिन फ्रेंड्स सबसे अधिक की बात की गई यहाँ पर। देखिए सबसे अधिक सर्वाधिक जो ऊर्जा प्राप्त होती है वो हमें प्राप्त होती है किससे? कार्बोहाइड्रेट से। याद रखिए किससे होती है? कार्बोहाइड्रेट से हमें सबसे अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? फटाफट कमेंट करिएगा फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर कई बार पूछा गया है। सही आंसर होगा क्या? देखिए चावल, ठीक है, याद रखिए चावल के अंदर हमें प्रोटीन नहीं मिलता है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स देखिए दा-, दाल, दूध, मांस, इन सभी से देखिएगा, दूध, दाल, मांस, इन सभी से हमें प्रोटीन अच्छी मात्रा में मिलता है, ठीक है। प्रोटीन जो है इनसे अच्छी मात्रा में मिलता है, चावल से हमें नहीं मिलता है। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, फटाफट कमेंट करिएगा सही आंसर। विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। देखिए विटामिन शब्द जो है वो प्रतिपादित किया था फंक ने। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखिए फंक के द्वारा विटामिन शब्द को प्रतिपादित किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार बोल रहे हैं आप लोगों के लिए, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जो railway, NTPC, group D, SSC की तैयारी करें या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें तो सभी के लिए जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। निम्नलिखित में से किस में ऊर्जा प्राप्त नहीं होती? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किस में ऊर्जा प्राप्त नहीं होती हमें, किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? सही आंसर होगा फ्रेंड्स विटामिन से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती, याद रखिए। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा गया था हमें किससे ऊर्जा प्राप्त होती है, अधिकतम ऊर्जा जो प्राप्त होती है वो कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था किससे प्राप्त होती थी, तो उसका सही आंसर था कार्बोहाइड्रेट। लेकिन आज आपसे पूछ रहे हैं किससे हमें ऊर्जा जो है प्राप्त नहीं होती है, तो इसका सही आंसर होगा विटामिन। कंफ्यूजन है क्वेश्चन के अंदर। और देखिए प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, इनसे भी हमें ऊर्जा प्राप्त होती है इनसे, ठीक है। लेकिन अगर बात की जाए सबसे अधिक ऊर्जा हमें किससे प्राप्त की जाती है, तो फ्रेंड्स वो प्राप्त की जाती है कार्बोहाइड्रेट से, याद रखिए। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देंगे। देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा, एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन सी का रासायनिक नाम जो है क्या होता है? एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, याद रखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए सिलेक्टेड क्वेश्चन लेकर आए हैं। अगला क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करते रहिएगा राइट आंसर। मानव शरीर में औसत ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व का कितना प्रतिशत होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से कितना होता है। चलिए देखिए सही आंसर हो जाएगा फिफ्टी परसेंट, पचास प्रतिशत होता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से।
सही आंसर होगा विटामिन डी, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। देखिए विटामिन डी जो है हमें मछली के यकृत के तेल से भी प्राप्त होता है और इसके अलावा हमें जो सूर्य की रोशनी होती है उससे भी हमें अधिकतम मात्रा में सबसे अधिक जो है सूर्य की रोशनी से प्राप्त होता है विटामिन डी। उसके बाद आता है यकृत का तेल होता है, मछली का यकृत का तेल होता है, उससे हमें विटामिन डी जो है अच्छी मात्रा में प्राप्त हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, विटामिन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? किसके साथ है? चलिए देखिए, फ्लोरीन के साथ। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, फ्लोरीन राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक होता है? कौन सा होता है? चलिए देखिए, पोटेशियम आवश्यकता होती है फ्रेंड्स, ठीक है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए हमें पोटेशियम की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। आपको कमेंट करने, कमेंट करके बताना है पोटेशियम का सिंबल क्या होता है। आप लोग बताएंगे पोटेशियम का सिंबल क्या होता है, आप कमेंट करके जरूर बताना इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। पालक के पत्तों में देखिए किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? आयरन, लोहा जो होता है, आयरन होता है, वो हमें सबसे अधिक मात्रा में पालक के पत्तों से प्राप्त होता है। या हरी सब्जियां जो होती हैं, आपसे एक क्वेश्चन के अंदर ये भी पूछ सकते हैं, हरी सब्जी देखकर पूछ सकते हैं कि आयरन हमें किससे प्राप्त होता है। अगर वहाँ पे हरी सब्जियाँ लिखा हुआ है या ठीक है, तो वो भी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और आयरन हमें प्राप्त होता है पालक के पत्तों से, याद रखिएगा। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, ईईजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह कौन सा है? ईईजी से जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह अंग कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा, चलिए देखिए, मस्तिष्क। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा, मस्तिष्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, केसिन दुग्ध होता है, केसिन दुग्ध कैसा होता है आप लोग बताएंगे, किससे युक्त होता है? सही आंसर होगा प्रोटीन से युक्त होता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, प्रोटीन राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है। मानव शरीर में संक्रमण को रोकने के लिए कौन मदद करता है आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन करता है? विटामिन ए मदद करता है। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। विटामिन ए मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है और हमें विटामिन ए जो है वो मिलता है फ्रेंड्स अधिकतम मात्रा में गाजर से। किससे मिलता है? गाजर से मिलता है। और विटामिन ए हमारे शरीर के अंदर, याद सुनिएगा ध्यान से, विटामिन ए हमारे शरीर के अंदर यकृत के अंदर भविष्य के लिए इकट्ठा रहता है, ठीक है, यकृत के अंदर इकट्ठा रहता है और गाजर से प्रचुर मात्रा में विटामिन ए हम प्राप्त कर सकते हैं और विटामिन ए सहायता करता है शरीर में संक्रमण को रोकने में। अगला क्वेश्चन देखिए, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप कौन सा है? कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त आइसोटोप कौन सा है? चलिए देखिए रेडियो आइसोटोप कौन सा? कोबाल्ट सिक्सटी। सीओ क्या है? कोबाल्ट है। कोबाल्ट सिक्सटी का प्रयोग होता है कैंसर के उपचार में। तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा कोबाल्ट सिक्सटी। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग संक्रामक है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे। कौन सा रोग संक्रामक होता है? तो देखिए डिप्थीरिया जो है वो एक संक्रामक रोग है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? सही आंसर होगा फ्रेंड्स देखिए विटामिन सी निकल जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, विटामिन सी छिली हुई सब्जियों को धोने से निकल जाता है। और आपसे पूछ लिया जाए फ्रेंड्स विटामिन सी हमें सबसे अधिक मात्रा में किससे प्राप्त होता है? अगर आपसे पूछ लिया जाए विटामिन सी सबसे अधिक मात्रा में हमें किससे प्राप्त होता है, तो फ्रेंड्स ये प्राप्त होता है हमें आंवला से। याद रखिए आंवला से हमें विटामिन सी जो है सबसे अधिक मात्रा में मिलता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो छिली हुई सब्जियों को बार बार धोने से विटामिन सी निकल जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? सही आंसर होगा बीस दांत आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा छोटी आंत में। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखिए मानव शरीर में पाचन का अधिकांश हिस्सा जो है छोटी आंत के अंदर संपन्न होता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए मानव शरीर में पाचन का पाचन क्रिया जो होती है वो किस अंग से प्रारंभ होती है, तो फ्रेंड्स पाचन क्रिया जो है वो मुंह से प्रारंभ होती है। ठीक है, और छोटी आंत के अंदर जाकर संपन्न होती है। ठीक है, छोटी आंत के अंदर जो पाचन क्रिया होती है वो कंप्लीट हो जाती है, याद रखिएगा। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन क्या था, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है, तो छोटी आंत में संपन्न होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? पाचन एंजाइम कौन सा नहीं है? सही आंसर होगा गैस्ट्रिन। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, याद रखिए। ट्रिप्सिन, पेप्सिन और टाइलिन ये क्या है? सभी पाचन एंजाइम है। ठीक है, याद रखिए ये तीनों क्या है? ट्रिप्सिन, पेप्सिन और टाइलिन पाचन एंजाइम है, लेकिन गैस्ट्रिन पाचन एंजाइम नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट को विनियमित करता है? कौन सा करता है आप लोग बताएंगे फटाफट, कौन सा? प्रावटु हार्मोन करता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, प्रावटु हार्मोन। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, क्या होती है? थर्टी टू। ठीक है, बत्तीस फीट लंबी होती है मानव की पाचन नली की बात हो रही है यहाँ पर, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। मानव की पाचन नली जो होती है वो लगभग बत्तीस फीट के इक्वल होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्न में से किसकी आवश्यकता होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। पेट में भोजन को पचाने के लिए हमें किसकी सबसे अधिक आवश्यकता होती है? किसकी होती है? एंजाइम की आवश्यकता सबसे अधिक होती है। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। भोजन को पचाने के लिए एंजाइम की हमें आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? देखिए कौन सा अम्ल जो है मानव पेट के अंदर होता है, इसका सही आंसर होगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ठीक है, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, मानव में एक ऐच्छिक गतियों को नियंत्रण कर किसके द्वारा होता है? मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण कहाँ पर होता है? देखिए किसके द्वारा होता है, इसका सही आंसर होगा सेरेब्रम। ठीक है, ये सेरेब्रम जो है मस्तिष्क का हिस्सा होता है। ठीक है, तो मस्तिष्क के अंदर होता है सेरेब्रम और इससे ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण मनुष्य के शरीर के अंदर किया जाता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा सेरेब्रम यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? आप लोग बताएंगे शरीर का टेम्परेचर होता है, तापक्रम होता है, वो कहाँ नियंत्रित होता है, किसके द्वारा होता है? चलिए देखिए सही आंसर होगा हाइपोथैलेमस से। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, टेम्परेचर जो है शरीर का वो हाइपोथैलेमस से नियंत्रित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? आप लोग बताएंगे फटाफट, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा? कुटपाद के द्वारा। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। याद रखिए अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण कुटपाद से होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा एंजाइम हमारी लार में पाया जाता है? देखिए कौन सा, टाइलिन लार के अंदर पाया जाने वाला एंजाइम है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, टाइलिन। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्राय किसका उपयोग करती हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसका उपयोग करती हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा glucose, option B right answer. Next देखिए, किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? विसरण। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, विसरण से ऑक्सीजन जो है वातावरण से सीधे कोशिकाओं में, पौधों की कोशिकाओं में पहुंचता है। अगला क्वेश्चन देखिए, श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, क्या होती है? विघटन होती है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली क्या होती है? कौन सी होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली कौन सी होती है? सही आंसर हो जाएगा ड्यूरामीटर। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, ड्यूरामीटर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा एंजाइम होता है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू पाया जाता है। वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू क्या होती है? सी ओ टू कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, ठीक है। तो देखिए वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू पाया जाता है कितने प्रतिशत? इसका सही आंसर होगा zero point zero three percent होता है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए पौधे जो होते हैं ना वो रात में क्या छोड़ते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं। दिन में ऑक्सीजन गैस छोड़ते हैं और रात में क्या छोड़ते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। याद रखिएगा सी ओ टू छोड़ते हैं पौधे रात में, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछा गया है, और दिन में ऑक्सीजन छोड़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन देखिएगा, छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, छाया में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं? सही आंसर होगा सियोकाइट्स, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। छाया में जो पौधे पनपते हैं उनको कहा जाता है फ्रेंड्स सियोकाइट्स। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। अगर आपने अभी तक फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक एक वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा सभी। देखिए मनुष्य में मुख्य श्वसन अंग क्या होता है? फेफड़ा होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा फेफड़ा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित? आप लोग बताएंगे श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारी कौन सी है? सही आंसर होगा, चलिए देखिए ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे टीबी और निमोनिया। याद रखिए टीबी और जो निमोनिया है वो क्या है? श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारियां हैं, याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? उच्च रक्तचाप की अवस्था को क्या कहते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, क्या कहते हैं? हाइपोटेंशन। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, उच्च रक्तचाप की अवस्था को कहते हैं हाइपोटेंशन, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मछलियों में उत्सर्जित पदार्थ क्या है? आप लोग बताएंगे मछलियों में उत्सर्जित पदार्थ क्या होता है? सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अमोनिया। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। मछलियों में जो पदार्थ उत्सर्जित किया जाता है मछलियों के द्वारा वो होता है अमोनिया। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकालते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से। पौधों में आवश्यकता से अधिक जल किस प्रक्रिया द्वारा बाहर निकाला जाता है? सही आंसर होगा देखिए वाष्पोत्सर्जन क्रिया के द्वारा, ठीक है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे वाष्पोत्सर्जन। अगला क्वेश्चन देखिए, आप लोग बताएंगे जल्दी से, निम्न में से किसे प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? निम्नलिखित में से किसको प्रकाश संश्लेषी अंगक कहते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसे कहते हैं? पत्ती को कहते हैं। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, ठीक है। याद रखिए प्रकाश संश्लेषी अंगक होता है पत्ती। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रहते हैं। पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए क्या रहते हैं आप लोग बताएंगे जल्दी से। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा रंध्र आपका right answer option B. Friends ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, ठीक है, याद रखिए पौधों में गैसों के आदान प्रदान के लिए रंध्र होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फेफड़ों का आकार क्या होता है आप लोग बताएंगे जल्दी से। फेफड़ों का आकार कैसा होता है? कैसा होता है? शंक्वाकार, ठीक है, शंक्वाकार आकार का होता है फेफड़ा। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए देखिएगा अगला क्वेश्चन, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? सही आंसर होगा फ्रेंड्स अपचयन अभिक्रिया। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। भोजन का पाचन अपचयन अभिक्रिया होती है। और देखिए फ्रेंड्स भोजन की जो पाचन क्रिया है वो कहाँ से प्रारंभ होती है? याद रखिए वो होती है मुंह से प्रारंभ होती है। और ठीक है, कंप्लीट कहाँ पर होती है? छोटी आंत में जाकर जो है पाचन क्रिया हमारी कंप्लीट होती है। छोटी आंत में पाचन क्रिया जो है वो कंप्लीट होती है और मुंह से प्रारंभ होती है। ये दोनों क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, याद रखिएगा, ठीक है। जो पाचन क्रिया है वो मुंह से प्रारंभ होती है और छोटी आंत में कंप्लीट होती है। और जो पा, पाचन अभिक्रिया होती है वो कौन सी होती है? अपचयन अभिक्रिया होती है। ये तीनों क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? किसने किया था? बेलिस और स्टार्लिंग, ठीक है, बेलिस स्टार्लिंग के द्वारा हार्मोन शब्द का नामकरण किया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? सही आंसर होगा Mendel. Option C right answer हो जाएगा। याद रखिए मेंडल के द्वारा पृथक्करण का नियम दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सही आंसर क्या होगा? देखिए जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया था किसने? लैमार्क तथा ट्रेविरेनस ने। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, लैमार्क और ट्रेविरेनस। नेक्स्ट देखिए, वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाना जाता है। वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से किसको जाना जाता है आप लोग बताएंगे। सही आंसर होगा थियोफ्रेस्टस। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? किसका होता है? शैवालों का। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, शैवाल। अगला क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? सही आंसर होगा पारिस्थितिकी। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, पारिस्थितिकी। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों को नाम देने वाला विज्ञान कहलाता है। पौधों को नाम देने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? जल्दी से बताइएगा। क्या? वर्गीकी। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, वर्गीकी कहलाता है पौधों को नाम देने वाला विज्ञान। अगला क्वेश्चन देखिए, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं? जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते हैं क्या कहलाते हैं? देखिए क्या, अनावृत बीजी कहलाते हैं। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, अनावृत बीजी। अगला क्वेश्चन देखिए, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? तो देखिए सही आंसर क्या होगा? छड़ रूपी। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, छड़ रूपी होती है। ठीक है, याद रखिए जीवाणुओं की साधारण आकृति। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा होता है? तपेदिक। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, तपेदिक क्या है? बैक्टीरिया से होने वाली एक बीमारी होती है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा होता है? मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा होता है? सही आंसर होगा एस्चेरिचिया कोलाई। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, याद रखिए मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है एस्चेरिचिया कोलाई। नेक्स्ट देखिए, एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः पाए जाते हैं। एंटीबायोटिक्स अधिकांशतः पाए जाते हैं किसमें? देखिए किसमें पाए जाते हैं? जीवाणुओं में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, जीवाणु। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से सबसे छोटा जीव है। सबसे छोटा जीव कौन सा होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा होता है? माइकोप्लाज्मा। ठीक है, याद रखिए माइकोप्लाज्मा क्या है? सबसे छोटा जीव। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन स्वपोषी होता है? निम्न में से कौन स्वपोषी होता है? आप लोग बताएंगे। सही आंसर होगा शैवाल। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखिए स्वपोषी होते हैं शैवाल। अगला क्वेश्चन देखिए, टीका रोग किसमें होता है? फटाफट कमेंट करिएगा, टीका रोग किसमें होता है? किसमें होता है? मूंगफली में। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। याद रखिए टीका रोग जो है वो होता है मूंगफली के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? आप लोग बताएंगे किस आयोडीन, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? सही आंसर होगा लेमिनेरिया। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। याद रखिए लेमिनेरिया से आयोडीन को हम प्राप्त करते कर सकते हैं। लेमिनेरिया क्या है? एक शैवाल होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। हाइड्रोफोबिया रोग किससे उत्पन्न होता है? सही आंसर क्या होगा? देखिए विषाणु से। ठीक है, एक अनुवांशिक रोग होता है, याद रखिए। हाइड्रोफोबिया क्या होता है? एक अनुवांशिक बीमारी होती है, याद रखिएगा, और ये विषाणु से होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? फुट एंड माउथ रोग जंतुओं में किस कारण से उत्पन्न होता है? विषाणु से। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, विषाणु। नेक्स्ट देखिए, केल्प प्राप्त होता है। केल्प किससे प्राप्त होता है आप लोग बताएंगे जल्दी से। देखिएगा सही आंसर क्या होगा, केल्प प्राप्त होता है फ्रेंड्स किससे? इसका सही आंसर हो जाएगा समुद्री शैवाल से। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, याद रखिए केल्प को हम प्राप्त करते हैं समुद्री शैवालों से। नेक्स्ट देखिए, सभी कवक सदैव होते हैं। सभी कवक सदैव होते हैं, सही आंसर कमेंट करिएगा। कैसे होते हैं? विविध पोषी होते हैं। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, सभी कवक क्या होते हैं? विविध पोषी होते हैं। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन देखिएगा, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग फटाफट कमेंट करेंगे। जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? इसका सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए, इंडोकार्पन। जी हाँ फ्रेंड्स, इंडोकार्पन एक ऐसा लाइकेन होता है जिसको जापान देश के अंदर सब्जी के रूप में खाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, जापान के लोग जो हैं लाइकेन इंडोकार्पन को सब्जी के रूप में खाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, एजोला है एक, एजोला है एक क्या है? एक जलीय फर्न होता है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, एजोला क्या है? एक जलीय फर्न। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों से शेयर करेंगे, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम सभी जगह इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि सभी लोग इस वीडियो का पूरा पूरा फायदा उठा सकें। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? जैव उर्वरक के रूप में किसका प्रयोग होता है? चलिए देखिए, इसका सही आंसर होगा एजोला। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, एजोला आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रोटीन जो कोशिका के भीतर उपयोग की जाती है किसके द्वारा संश्लेषित होती है? प्रोटीन जो कोशिका के भीतर उपयोग की जाती है किसके द्वारा संश्लेषित होती है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। तो देखिए किसके द्वारा, सही आंसर होगा मुक्त राइबोसोम के द्वारा संश्लेषित होती है। ठीक है, प्रोटीन जो कोशिका के भीतर उपयोग की जाती है ना, वो मुक्त राइबोसोम के द्वारा फ्रेंड्स संश्लेषित होती है, याद रखिए। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मूलांकर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है। मूलांकर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? देखिए क्या कहलाती है, मूसला जड़ें कहलाती है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा, मूसला जड़ें। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? आप लोग बताएंगे निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, शकरकंद, मूली और गाजर, ये सभी क्या हैं? ये सभी जड़ हैं। ठीक है, तो आलू जो है आपका सही आंसर होगा यहाँ पे, ऑप्शन सी राइट आंसर। ठीक है, आलू जो है एक जड़ नहीं होती है, लेकिन शकरकंद, मूली और गाजर ये सब क्या हैं? जड़ें होती हैं। नेक्स्ट देखिए, अवस्तंभ मूल पाई जाती है। अवस्तंभ मूल पाई जाती है किसमें? जल्दी से बताएंगे आप लोग, किसमें पाई जाती है? गन्ने में। ठीक है, अवस्तंभ मूल पाई जाती है किसमें? गन्ने में पाई जाती है, याद रखिएगा। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती हैं। बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती, क्या कहलाती हैं आप लोग बताएंगे जल्दी से, क्या कहलाती हैं? स्तंभ मूल कहलाती है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा होता है? चलिए देखिए, परकंद होता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा, परकंद यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, संसार का सबसे बड़ा पुष्प किसके द्वारा उत्पन्न होता है? संसार का सबसे बड़ा पुष्प किसके द्वारा उत्पन्न होता है? सही आंसर होगा रेफ्लेसिया के द्वारा। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, आप लोग बताएंगे जल्दी से। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? लिस्टर। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। लिस्टर के द्वारा आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी को विकसित किया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? आप लोग बताएंगे जल्दी से। किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? चलिए देखिए, वाटसन के द्वारा। ठीक है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आप लोग बताएंगे जल्दी से, रक्त समूह का आविष्कारक है। आप बताएंगे रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? कौन है फ्रेंड्स? चलिए देखिए, सही आंसर होगा लैंडस्टीनर। ठीक है, रक्त समूह की खोज किसने की थी? लैंडस्टीनर ने की थी। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। और जो मानव ब्लड होता है उसका जो पीएच मान होता है, ठीक है, जो मानव ब्लड होता है फ्रेंड्स उसका पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। ये भी आप याद रखिए, आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो कितना होता है? 7.4 होता है, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किनके द्वारा किया गया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसने किया था? चलिए देखिए, सही आंसर होगा doctor Christian Barnard. Option C आपका सही जाएगा, हृदय का, ठीक है, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किया था फ्रेंड्स क्रिश्चियन बर्नार्ड ने। नेक्स्ट देखिए, आप लोग बताएंगे जल्दी से, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? सही आंसर होगा डार्विन। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से, किसने किया था? चलिए देखिए, मेयर ने। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। हिस्टोलॉजी शब्द जो था वो सबसे पहले प्रयोग किया था मेयर ने। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक होता है? कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक होता है? चलिए देखिए, इसका सही आंसर होगा एपिथेलियम ऊतक। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो अपना एक एक लाइक इस वीडियो को जरूर देना। आपके एक एक लाइक से फ्रेंड्स ये वीडियो कई बच्चों तक पहुंचेगी, क्योंकि एक लाइक से दस बच्चों तक वीडियो पहुंचती है, तो आप लोग लाइक जरूर करेंगे।
ठीक है, ताकि सभी का भला उसके। फटाफट वीडियो को लाइक करिए, अपने अपने दोस्तों से शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और जो नए बच्चे आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक शरीर को गर्म रखने के हेतु उत्तरदायी है? निम्नलिखित में से कौन एक शरीर को गर्म रखने हेतु उत्तरदायी है? सही आंसर होगा वसामय ऊतक। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है, वसामय ऊतक शरीर को गर्म करने के लिए उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट देखिए, संवेदना का चालन शरीर के एक भाग से दूसरे में किसके द्वारा होता है? संवेदना का चालन शरीर के एक भाग से दूसरे में किसके द्वारा होता है? सही आंसर होगा तंत्रिका ऊतक। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, तंत्रिका ऊतक से होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऊंट का कुबड़ किस ऊतक का बना होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। ऊंट का जो कुबड़ होता है वो बना होता है किससे? वसामय ऊतक से। ठीक है, ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। और देखिए जो ऊंट होता है इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है राजस्थान का जहाज। ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए क्या कहा जाता है इसको, राजस्थान का जहाज कहा जाता है। और राजस्थान की राजधानी है जयपुर। अगला क्वेश्चन बात करते हैं, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, मास्ट कोशिकाएं पाई जाती हैं। मास्ट कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? किसमें? संयोजी ऊतक में पाई जाती हैं। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है, याद रखिए मास्ट कोशिकाएं जो होती हैं वो संयोजी ऊतक में मिलती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फेफड़ों को ढकने वाला आवरण कहलाता है। फेफड़ों को ढकने वाला आवरण क्या कहलाता है? प्लूरा। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा, प्लूरा कहलाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? किसी जीवित देह के भीतर कोशिका या ऊतक की मृत्यु को क्या कहते हैं? चलिए देखिए क्या कहते हैं, नेफ्रोसिस कहते हैं। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कोशिका में पाए जाने वाले अनुवांशिकी पदार्थ कौन से हैं? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कोशिका में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थ कौन से हैं? डीएनए। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, डीएनए जो कोशिका में पाए जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है, ऑप्शन सी आपका सही होगा। और डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है? डीएनए की फुल फॉर्म होती है फ्रेंड्स डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। याद रखिएगा क्या होती है? डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड डीएनए की फुल फॉर्म होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? आप बताएंगे जल्दी से, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? किसने? वाटसन व क्रिक ने। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, वाटसन व क्रिक। अगला क्वेश्चन देखिए, माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा हस्तांतरित होते हैं? माता पिता के गुण उनकी संतानों में किसके द्वारा हस्तांतरित होते हैं? चलिए देखिए किसके द्वारा, गुणसूत्रों के द्वारा। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, गुणसूत्रों से हस्तांतरित होते हैं। नेक्स्ट देखिए, किस कारण एक माता पिता के सभी संतानें एक समान नहीं होती हैं? किस कारण से होती हैं? चलिए देखिए सही आंसर होगा अनुवांशिक विभिन्नता। ठीक है, अनुवांशिक विभिन्नता के कारण माता पिता की सभी संतानें एक समान नहीं होती हैं। ऑप्शन ए आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लड़का पैदा होगा जब, तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग बताएंगे जल्दी से, क्या होगा सही? बच्चे में एक्स वाई गुणसूत्र हो। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन एक लिंग सहलंगन रोग है? कौन सा एक लिंग सहलंगन रोग है? तो सही आंसर होगा फ्रेंड्स वर्णांता एक लिंग सहलंगन रोग होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, एक वर्णांत पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णांतता के लक्षण उत्पन्न होंगे उसके। तो वर्णांतता के जो लक्षण उत्पन्न होंगे फ्रेंड्स वो किसमें होंगे? पुत्रियों के पुत्रों में वर्णांतता के लक्षण उत्पन्न होंगे, याद रखिएगा। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, एक वर्णांत पुरुष अगर एक सामान्य महिला से विवाह करता है तो वर्णांतता के जो लक्षण होंगे वो उनकी पुत्री के पुत्रों में उत्पन्न होंगे। तो ऑप्शन बी आपका सही होगा यहाँ पे। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट वीडियो को लाइक करिए। अपना इस वीडियो को सपोर्ट करने के एक लिए एक एक लाइक और एक एक शेयर इस वीडियो को सभी बच्चे देंगे। और जो नए बच्चे आए हैं पहली बार विजिट करें चैनल पर, चैनल को सभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर daily general science, general awareness, current affair के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं। ठीक है, तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और अपना फीडबैक जरूर देना वीडियो पर कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।